नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ। यहाँ पे Reserve Bank of India के द्वारा जो है अपनी वैकेंसीज निकाली गई हैं लीगल ऑफिसर्स के लिए। मैं आपको क्लियर शब्दों में पहले ही क्लियर कर रहा हूँ कि ये जो वैकेंसी है ये केवल एक लॉ ग्रेजुएट जो होगा और जिसके पास एक्सपीरियंस होगा वही बच्चा जो है केवल अप्लाई कर सकता है। Reserve Bank of India के अंदर आपको लीगल ऑफिसर की पोस्ट चाहिए ग्रेड नंबर बी के अंदर। ये ए ग्रेड वाली नहीं है, ए ग्रेड वाली होती है ना वो थोड़ी और टॉप क्लास अपनी पोस्ट होती है, बट अभी वो वैकेंसीज आई आई हुई नहीं है, बट जो भी आई हुई है मैं आपको अपडेट कर रहा हूँ। तो लीगल ऑफिसर ये बी ग्रेड वाली पोस्ट है, लेकिन बहुत बढ़िया होती है। आप ऐसे मत समझिएगा कि भाई ये तो कोई छोटी मोटी बस है, सरकारी नौकरी मिलेगी, परमानेंट जॉब मिलेगी, कोई ऐसा नहीं है टेम्परेरी बेसिस पे। और जो लोग लॉ स्टूडेंट्स होंगे वो एप्लीकेबल नहीं है, वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं। और जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं होगा लेकिन वो लॉ ग्रेजुएट हैं, वो भी एप्लीकेबल नहीं है, वो भी अप्लाई नहीं कर सकते। क्लियर शब्दों में आपको पहले ही बता रहा हूँ। और जो लोगों को लगता है यार ये मेरे को अपना नॉलेज बढ़ाने के लिए अपनी वीडियो देखनी है, कौन-कौन से डिपार्टमेंट में मैं आगे चल के जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकता हूँ, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। ये मेरा रिकमेंडेशन है, क्योंकि मेरा पर्सपेक्टिव यही रहता है कि आप लोगों को एक एक जानकारी दी जाए, क्योंकि अवेयरनेस की कमी है भाई। देखो लोगों के अंदर, लोग बस अपना आपको उल्टी सीधी बातें बताते हैं जो फायदेमंद नहीं है। तो मैं आपको जेन्युइन हमेशा नोटिफिकेशन ऑफिशियल वाली लेकर आता हूँ। तो देखो लीगल ऑफिसर लिखा है ना ग्रेड नंबर बी के अंदर, ये Reserve Bank of India के अंदर आपको वैकेंसीज देखने को मिलेगी, ठीक है। एंड uh, इसकी हम इंपॉर्टेंट ये आपको अप्लाई करने के लिए सिटीजन ऑफ इंडिया या सब्जेक्ट ऑफ नेपाल भूटान ये सब आप पढ़ लेना, इसके लिए आपको एलिजिबल होना पड़ेगा। डेट्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। उनतीस मई से ये फॉर्म भरना चालू हो गए हैं और 20 जून 2023 तक आपके पास लास्ट टाइम होगा अपना फॉर्म भरने के लिए। और 6 बजे तक, 20 जून 6 बजे तक अपना फॉर्म भर दोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, नहीं भरोगे तो सॉरी मौका निकल जाएगा हाथ से। और आपका ना एग्जाम भी होगा, ठीक है, एग्जाम भी होगा लीगल ऑफिसर। मैं तो बस लीगल ऑफिसर की बात कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ना और भी वैकेंसीज बता रखी हैं, जैसे मैनेजर की है, टेक्निकल सिविल में असिस्टेंट मैनेजर की है, लाइब्रेरियन की है, वगैरह वगैरह, बट मैं तो लीगल ऑफिसर की बता रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है ना आपका एग्जाम होगा लीगल ऑफिसर का तेईस जुलाई 2023 को। एग्जाम की स्कीम क्या होगी, कौन कौन सा सिलेबस आएगा, मैं आपको ये भी बताऊंगा। और याद रखना लीगल जीके पूछी जाती है। मैंने आपको जब जो लोग मेरा टॉपिक पढ़ रहे हैं ना लीगल जीके का, मैंने आपको हजार बार ही बोला हुआ है, जहां law officer की बात आएगी, जहां असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर की बात आएगी, जहां जुडिशरी के एग्जाम्स की बात आएगी, वहां केवल लीगल जीके पढ़नी होती है। जितना आप आसानी से बात समझ सकोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, ठीक है जी। चलिए, तो ये एक ही वैकेंसी अभी दिखा रहा है हमारे को, बट ये टेंटेटिवली बढ़ा दी जाती है आगे चल के, जब यहाँ पे टाइम आता है ना फॉर्म भरने के टाइम का, मेरे हिसाब से तो हमें इसके ऊपर ध्यान नहीं देना। मैंने आपको नॉलेज के पर्सपेक्टिव से बताया और जो लोग एलिजिबल हैं वो भर भी सकते हैं, ठीक है। मुद्दे वाली चीज़ पे हम आते हैं, जस्ट अ सेकेंड। हाँ ये रहा देखो, यहाँ पे क्या है कि आपके पास एक्सपीरियंस किस चीज़ का होना चाहिए कि आपको डील करने आने चाहिए लीगल इश्यूज, ठीक है, जो भी हमारे बैंक्स के अंदर आते हैं लीगल इश्यूज वो आपको डील करने आने चाहिए। Banking regulation act 1949, foreign exchange management act 1999, companies act 2013 वाला, ठीक है, इनिशियल ड्राफ्ट आपको प्रिपेयर करने आने चाहिए। एंड प्लीडिंग्स वाले ड्राफ्ट, जैसे प्लीडिंग्स का मतलब होता है सिविल केसेस, सिविल केसेस में जो ड्राफ्ट लगते हैं ना, तो वो आपको प्रिपेयर करने आने चाहिए। एंड लिटिगेशन के अंदर जो भी आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए बैंक्स के रिगार्डिंग, लेबर कोर्ट के अंदर कंसाइलेशन ऑफिसर के तौर पे, ट्राइब्यूनल्स के अंदर आपको केस डील करने आने चाहिए। ऐसा नहीं है कि भाई आप सेलेक्ट हो गए और आप कह रहे हो अरे मुझे तो आता ही नहीं है, मैं तो कभी कोर्ट में गया ही नहीं हूँ, मैं तो कभी ट्राइब्यूनल में गया ही नहीं हूँ, मैंने तो कभी इस एक्ट के बारे में सुना ही नहीं है, तो सॉरी ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। और आपका एक्सपीरियंस काउंट करा जाएगा एक मई 2023 से, और आपके पास लॉ की डिग्री होना मैंडेटरी है, पचास परसेंट उसमें होना मैंडेटरी है। एंड इसके अंदर एक्सपीरियंस आपका मतलब एज एन एडवोकेट आपका एनरोल्ड होना मैंडेटरी है, और दो सालों का आपका एक्सपीरियंस होना मैंडेटरी है, ठीक है। लॉ ऑफिस अगर आपने एडवोकेट के तौर पे काम करा है या law officer in the legal department of the larger bank या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कहीं पे भी आपने काम करा है वो भी चल जाएगा, एडवोकेट के तौर पे काम करा है वो भी चल जाएगा, या फिर आपने फुल टाइम टीचर के तौर पे पढ़ाया है लॉ कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर या अन्य इंस्टीट्यूट के अंदर, वो भी काम चल जाएगा। बट दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। इतनी सी बात आ जाती है। और आपको सबमिट क्या क्या करना पड़ेगा, अपना बार काउंसिल एनरोलमेंट सर्टिफिकेट और एआईबी का प्रैक्टिसिंग एडवोकेट का सर्टिफिकेट, बार एसोसिएशन का सर्टिफिकेट, तो जो भी बार एसोसिएशन में आप अपने एनरोल्ड होगे ना उस चीज का, और स्पेशल नॉलेज आपके पास होनी चाहिए बैंकिंग लॉ की, कंपनी लॉ की, लेबर लॉ की, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ की। ये आपका सिलेबस में नहीं है, याद रखना, सिलेबस आपका अलग तरीके का है, हैं ये भी सब्जेक्ट्स, बट सिलेबस में नहीं है। इसके अंदर मांगा कि जब आप सेलेक्ट होकर आ जाओगे ना तो आपको ये थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, इंटरव्यू होगा ना आपका, तो ये उस चीज में आपसे पूछी जाएगी, ठीक है जी। इतनी बात आपको क्लियर हो गई है। चलिए एज की बात करी जाए तो 21 साल से लेके 32 साल तक की उम्र का कोई भी व्यक्ति होगा वो अपना फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है, ठीक है। और रिलैक्सेशन है तीन सालों तक का, अगर आपने एलएलएम कर रखी है, ठीक है, या पीएचडी भी कर रखी है, तो उस केस में आपको पांच साल का, तीन साल का रिलैक्सेशन, यानी थर्टी टू है ना, थर्टी फाइव तक आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा, आप कोई भी कैटेगरी में आते हो। अब यहाँ पे सिलेबस की बात करी जाए, सिलेबस नहीं स्कीम की बात करी जाए, आपका पेपर कैसे होगा। टोटल आपका 290 मार्क्स का पेपर होगा। 290 मार्क्स में से जो स्कोर आप करोगे उसमें आपकी मेरिट लिस्ट प्रिपेयर होगी, उसके बाद आपका सिलेक्शन हुआ जाएगा legal officer in the Reserve Bank of India grade B के तौर पे। ऑब्जेक्टिव टाइप आपका पेपर होगा 30 नंबर का, डिस्क्रिप्टिव टाइप आपका पेपर होगा 120 नंबर का, टोटल 150 नंबर का एक पेपर हो गया। दूसरा पेपर होगा आपका इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव टाइप वाला पेपर जो कि 100 नंबर का होगा, टोटल 250 मार्क्स का हो गया। 40 नंबर का आपका जो इंटरव्यू होगा टोटल 290 मार्क्स का हो गया। ये टाइम पीरियड तीन घंटे, तीन घंटे का टाइम पीरियड है, ठीक है। एंड 290 मार्क्स का आपका पेपर हो जाएगा, इसमें से जो भी आपका स्कोरिंग आएगी तो उसमें आप अपना दे सकते हो। और इसमें एक जेन्युइन बात ये बता रखी है कि अगर देखो ये जो पेपर है ना हमारा पेपर वन हो गया और पेपर टू तो हमारे इंग्लिश का, तो इंग्लिश लैंग्वेज में आपको दोगे, तो पेपर वन के अंदर बोला गया है कि अगर बच्चे को इंग्लिश में पेपर देना है इंग्लिश में दो, हिंदी में देना है हिंदी में दो, और अपना मेंस में इंग्लिश में लिखना है इंग्लिश में लिखो, मेंस में हिंदी में लिखना है हिंदी में लिखो, इंटरव्यू इंग्लिश में देना है इंग्लिश में दो, हिंदी में देना है हिंदी में दो, कोई दिक्कत वाली बात।
याद रखिएगा। और सिलेबस की बात कर दी जाए तो सिलेबस आ जाते हैं। तो पेपर वन के अंदर आपका सिलेबस क्या क्या आएगा? जनरल नॉलेज ऑफ़ लॉ केवल यहाँ पे लॉ की बात करिए, ऐसा नहीं है कि आप आईएएस लेवल की जीएस पढ़ने लग जाओगे जीके पढ़ने लग जाओगे, भाई कुछ नहीं आता वो। आप मेरी बात पे भरोसा रखो। और ज़्यादातर जो भी एग्ज़ाम्स आ रहे हैं ना, वो अपने आपको मॉडिफाई कर रहे हैं, वो अपडेट कर रहे हैं कि हाँ यार, एक जज बन के आ रहा है, उसको आईएएस वाली जीके पूछने का कोई सेंस ही नहीं है। उसको अपने कानून वाली जीके आनी चाहिए। वो कोर्ट में बैठेगा ना, वो जज बनेगा तो उसको कानून के रूप में अपने एरिया के अंदर जो भी हमारे डिपार्टमेंट है जितने भी सरकारी विभाग हैं, कानूनी विभाग हैं, उनके बारे में उसको जानकारी होनी चाहिए। ठीक है जी, याद रखिएगा। तो general knowledge of law, objective and descriptive type के यहाँ पे बात करी जाए तो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ आपको आना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ आपको आना चाहिए, स्टैट्यूटरी इंटरप्रिटेशन आपको आना चाहिए, लॉ ऑफ़ एविडेंस आना चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आना चाहिए, टीपीए आना चाहिए, एनआई एक्ट आना चाहिए, रजिस्ट्रेशन एक्ट आना चाहिए, सीपीसी आना चाहिए, लीगल ड्राफ्टिंग आनी चाहिए। लीगल ड्राफ्टिंग का मतलब फॉर्मेट्स वगैरह आने चाहिए ना, ठीक है। And the above syllabus is only indicated not exhaustive, ठीक है। और पेपर टू के अंदर ऑब्वियसली वो तो आपको इंग्लिश में ही देना पड़ेगा। अब एस्से राइटिंग में जो इंग्लिश का है वो आप हिंदी में थोड़ी ना लिखोगे, ठीक है। ठीक है, जैसे एस्से पूछा गया है, प्रेसी राइटिंग, प्रेसी राइटिंग का बताया ना कि पैराग्राफ देंगे उसको शॉर्ट फॉर्म में कहानी के रूप में, समरी के तौर में आपको प्रेजेंट करना होता है। कॉम्प्रिहेंशन आपको आना चाहिए, बिजनेस और ऑफिस कॉरेस्पॉन्डेंस आपको कामकाज करना, आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, इसका आपको आना चाहिए। इतना सा काम कर लोगे तो इसमें आपका काम बढ़िया हो जाएगा। एंड जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं, जो लोग एलिजिबल हैं, याद रखिएगा ये अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती है और एक ही वैकेंसी है अभी, ठीक है, हमारे को उससे मतलब ही नहीं है। अगर आप में क्षमता है ना, आपको लगता है यार मैं अपना ट्राई देना चाहता हूँ, जो मेरा सिलेबस है मेरा प्रिपेयर है, मैं ये सिलेबस को कंप्लीट कर सकता हूँ, तो फॉर्म जरूर भरिएगा। ये डरिएगा मत यार, एक ही वैकेंसी मेरा नंबर आएगा नहीं, क्यों नहीं आएगा? Reserve Bank of India की बात है, यहाँ पे जो एग्जाम होता है ना, बहुत हाई लेवल का एग्जाम होता है, बहुत बहुत यहाँ पे सिक्योरिटी यहाँ पे तरीके से दिया जाता है, कोई चीटिंग वगैरह यहाँ पे नहीं होती, अपना कोई जुगाड़ करके भी कोई अपना ऑफिसर नहीं लगा सकता है, याद रखिएगा। तो ये आप लोगों की मेहनत से ही आप लोग सिलेक्ट होते हो और लाइफ टाइम अपना खाओगे आराम से, ठीक है। एक बार की मेहनत है बस, याद रखना। तो उनतीस मई से फॉर्म भरना चालू हो चुके हैं, बीस जून तक फॉर्म भरते रहेंगे और तेईस जुलाई को जो मैंने सिलेबस बताया आपको अभी, उसके अंदर आपका पेपर होगा। और अप्लाई कैसे करना है, ये लिंक्स आपको मैं वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, वहीं पे जाकर आप अप्लाई now पे क्लिक करो, फॉर्म भरो, दैट्स इट. तो अगर आपको कोई भी डाउट बनता है, ये देखो यहाँ पे लिखा है ना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो भी आपका खुल जाएगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट आता है या कोई भी आपको लगता है कि जो मेरे द्वारा, ये देखो ये खुल गया, ठीक है, बस सिंपल सी बात है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। तो अगर आपको लगता है कि कोई भी मेरे द्वारा जो जानकारी दी गई है वो रह गई है, या आपको लगता है कि कुछ बताना और चाहिए, या कोई भी आपका डाउट आता है, कमेंट बॉक्स के अंदर वो डाउट अपना पूछ के क्लियर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।